बहुत बहुत स्वागत है सभी का हमारे youtube channel StudentsMedia में। मैं हूं राज और आप देख रहे हैं students media youtube channel. Bihar university में 19 से 22 के पार्ट वन की परीक्षा चल रही है। रूटीन देखिए तो परीक्षा लगभग एक से डेढ़ महीने तक चलने वाली है, लेकिन उसमें भी कुछ पेपर्स के एग्जाम जो है बीच बीच में पोस्टपोन कर दिया जा रहा है। रीज़न फेस्टिवल्स की छुट्टी और जो इलेक्शन हो रहे हैं बिहार में वो बताई जा रही है। आने वाले समय में भी दीपावली और छठ आने वाली है और उसके लिए भी एक लॉन्ग टर्म छुट्टी जो है वह दी जाएगी, जो कि हम आपको बताएंगे कि विश्वविद्यालय कब से कब तक के जो है वह बिहार विश्वविद्यालय में छुट्टी पर रहेगी। आ, दो पेपर तो पहले से ही पोस्टपोन था, उसके बाद से दो पेपर कल पोस्टपोन कर दिया गया। उसके लिए रीजन जो दिया गया है, अखबारों ने अलग-अलग चीज़ें प्रिंट की है कि परीक्षा विभाग के अनुसार ये रीजन था जिसके कारण जो है परीक्षाओं को दो दिन के परीक्षाओं को और दो दिन के परीक्षाओं को, आपको पता है कि पहले से एक और तीन वाली तो था ही, अब सात और बारह वाली भी हो गई। क्यों इसको पोस्टपोन किया गया है, यह परीक्षा कब होगी, इस मैटर पर हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। आप जो देख पा रहे हैं यही नोटिस थी जो कल जारी की गई थी, उसके बाद से परीक्षा जो है वो पोस्टपोन हो गई दो दिन की, इसमें मेंशन किया गया है। अब अखबारों ने क्या प्रिंट किया है आप देखेंगे। यह है आज के दैनिक भास्कर की रिपोर्ट, आप देख सकते हैं ऊपर बाईस तारीख बाईस दस दो हज़ार इक्कीस, और यहाँ पर कहा गया है कि एम आई एल आर्ट्स की सात व बारह को होने वाली परीक्षा जो है वह स्थगित की जाती है। ये जो एम आई एल है वह सिर्फ आर्ट्स वालों का, साइंस वाले का एम आई एल तो है वो छह तारीख के हो ही जाएगा, छह नवंबर को, तो उनका एग्जाम तो खैर होगा ही। लेकिन एम आई एल आर्ट्स वाले का जो फर्स्ट सीटिंग में है, आपको पता है कि सब्सिडी का टाइमिंग चेंज है दस से बारह, तो उस बीच में A B C D E F G H I J K L इन तमाम ग्रुप्स के आर्ट्स के छात्र छात्राओं का जो एम आई एल का एग्जाम है यह दो दिन में लिया जाना था। लेकिन इस रिपोर्ट में दिया गया है कि परीक्षार्थी जो है वो अधिक हो गए हैं, जिसके कारण इसको जो है पोस्टपोन किया जा रहा है और इसके लिए फिर से एक रूटीन जारी की जाएगी और उसमें जो होगा एक ग्रुप मेंशन होगा कि इस ग्रुप वाले का एम आई एल का एग्जाम इस नेक्स्ट दिन लिया जाएगा और उस ग्रुप वाले का एम आई एल का एग्जाम इस नेक्स्ट दिन लिया जाएगा। ग्रुप का मतलब आपको मैं यहाँ पर आप समझिएगा कि ऑनर्स पेपर से हम यहाँ पर रिलेट कर रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बिहार बिहार विश्वविद्यालय ने स्नातक पार्ट वन की परीक्षा सात बारह वाली नवंबर वाली, थोड़ा हम शॉर्ट शॉर्ट में देखते हैं कि एम आई एल की परीक्षा आर्ट्स वाली जो है स्थगित कर दी है, इसके लिए नई तिथि जारी की जाएगी। परीक्षा विभाग की माने तो दोनों की परीक्षा में परीक्षार्थियों की संख्या अधिक होने के कारण ऐसा किया गया है और पहले से एक और तीन वाला जो है वह परीक्षा स्थगित है ही एडमिट कार्ड में त्रुटि के कारण। अब देखिए यहाँ पर कहा गया है कि एग्जामिनेशन कंट्रोलर के अनुसार जो परीक्षा नियंत्रक यहाँ पर है, विभिन्न विषय के छात्र छात्राओं को अलग अलग ग्रुपों में बांटकर नई तिथि जल्द घोषित की जाएगी। इसकी तैयारी शुरू की गई है। आप देख पा रहे हैं स्नातक पार्ट वन की परीक्षा पहली बार ओ एम आर शीट पर हो रही है, इसमें सिर्फ ऑब्जेक्टिव पूछे जा रहे हैं। तो अब जो नई तिथि जारी होगी उसमें आपका एम आई एल का एग्जाम कब होगा, हो सकता है कि सात और बारह तारीख को दो दिन में आर्ट्स वाले तमाम छात्र छात्राओं का एम आई एल का एग्जाम ले लेना था, हो सकता है कि अब तीन दिन लगेगा।
अब ये परीक्षा कब तक हो सकती है, इस पर दैनिक जागरण ने कुछ रिपोर्ट की है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसमें मेंशन है स्नातक की दो तिथियों की परीक्षा स्थगित, आप देख सकते हैं। इसमें भी वही है कि सात और बारह नवंबर को आयोजित होने वाली परीक्षाएं अपरिहार्य कारणों से स्थगित की गई है। ये परीक्षाएं अब देख लीजिए, ये परीक्षाएं अब नवंबर के अंत में संचालित की जाएगी। बता दें कि सत्र उन्नीस से बाईस के प्रथम वर्ष की परीक्षा जो है वह चल रही है। इससे पहले भी प्रथम दो दिनों की परीक्षा स्थगित थी, उसका आयोजन भी नवंबर के अंत या दिसंबर की शुरुआत में किया जाएगा। मतलब इस रिपोर्ट के अनुसार अब आपका एग्जाम जो है दिसंबर तक चला जाएगा। तो रिजल्ट कब आएगा, ये क्या फायदा हुआ इस तरीके से करवाने की, जो इतनी लंबी खींची जा रही है परीक्षा। एक अक्टूबर से शुरू हुई, पूरा अक्टूबर खा गई, नवंबर खा जाएगी और दिसंबर में भी एक आध पेपर बच जाएंगे जिसको बिहार विश्वविद्यालय कंडक्ट करवाएगी। तो स्थगित हुई परीक्षा अब देख लीजिए नवंबर में ही संभव है। नवंबर लास्ट तक कहा जा रहा है कि अब तो कई पेपर स्थगित हो गए ना, तो अब दिसंबर तक ये परीक्षा खींच सकती है। तो ये आज के दैनिक भास्कर, दैनिक जागरण, प्रभात, हिंदुस्तान अखबार ने यही सब चीज़ें रिपोर्ट की जो मैंने कोशिश की आप तक पहुंचाने की। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस वीडियो को देखने के लिए।